ओडिशा में पूरी के तटों से मच्छवारों को हताया गया है जबकि रेलवे ने बयान चारी कर कहा है कि बंगाल में सियालदा स्टेशन से आज रात आठ बजे के बाद किसी भी लोकल ट्रेनों की आवाजाही पर रोक रहेगी तो देखिए यहतियातन तमाम विवस्ताएं की जा रही है लेकिन ओडिशा के तटों पर खास करके अलर्ट जारी किया गया है और भाना यह जा रहा है कि इसका जो असर है भीहार चार खंड में भी देखने को मिलेगा यह तिन तस्वीर आपको लिखा रहे हैं चाहिए रुस्त की जा रही है और देखिए आपदा से निपटने के तयारी किस अस्तर से हो रही है उसकी भी एक तस्वीर सामने आई है और देखिए राज़ी से बड़ी खबर जहां मौसम का मिचाज स्याहा बदल चुका है चक्रवात डाना के आने के पहले का असर दिखना चक्रवाती जो असर है वो अब डाना का दिखने को मिल रहा है और दिखना यह शुरू भी हो गया है बताया जारहे कि आस्मान में काले बादल चुका हूए है अलाकि बिहार आते आते उसकी गती धीमी होने की संभावना है। साधर जानकारी दे रहे हैं न्यूजटिन संभाधदाता अमित कुमार। जानकारी मौसम बिहार के जानकारों ने दी है। उनके मुताविक उत्री उडिसा और पस्चिम बंगाल के बीच या 110 किलोमेटर पत्रे घंटे के रप्तार से अस्तर से ठकराएगा। आनी-पानी का असर देखनों के भी लगा और इस दोरान जो मौसमगा के जानकार हैं उन्होंने अलर्ट एक जारी किया है। और एक अपील की है लोगों से कि अगर बहुत आपको वश्यक काम ना हो तो इस दोरान जो है खेट बढ़ार में आपना जाए चुकि बिजली गिरने की वी संभावना है और टेज आनी-पानी के वासार नजर आ रहे हैं। प्रशाशन अलर्ट मोड में है जादा जानकारी दे रहे हैं नियूजटीन समभाद दाता गोविंद कुमार लेकर गोपालगंज में भी प्रशाशन अलर्ट मोड में हैं गोपालगंज में आज रात में डणा तुफान का असर देखने को मिल सकता है, हाला कि इस वक्त मौशम शाफ है और सभी इलाकों में धूप निकली हुई है लेकिन जिस तरह से तुफान को लेकर पूरे बिहार में अलट जारी किया गया है उसको लेकर गुपाल गंज प्रशासन भी सतर्क और अलट मोड में है गुपाल गंज के सभी अस्पतालों को अलट मोड में रहने का निर्देश दिया गया है इसके अलवा जो एंबुलेंस से उसे तयार कर दूरुस रखने का निर्देश दिया गया है सिविल सर्जन डॉक्टर बिरंद प्रशाद नहीं ये कहा है कि तुफान के मद्दे नजर अस्पताल प्रशासन पूरी तरह से अलट है कहा ये जा रहा है कि तुफान है वो आज रात में यानि कि 24 अक्टूबर की रात में बिहार में परवेश कर रहा है और इसका असर गुपाल गंज के इलाकों में भी देखने को मिल सकता है तो ऐसे में तुफान को लेकर लोगों से अलट और साधानी मृतने की अपील भी की जा रही है गोविन कुमार नुजटिन गोपाल गंज चक्रबाती तुफान डाना की वज़त से आज विहार से होकर गुसरने वाली पारट ट्रेन रद रहेगी इसे लेकर परोमध रेलवे ने संबधित ट्रेन के यात्रियों को जानकारी दे दी गई है रेलवे से मिली जानकारी के नुसार पटना पूरी स्पेशल, पटना एर्दना कुलम एक्सप्रेस, भोनेश्वर धनबाद स्पेशल, पूरी जैनगर एक्सप्रेस, बैंगलूरू मुस्दफर पूर एक्सप्रेस, आनंद विहार, पूरी नंदन, कानन एक्सप्रेस, समित बा पतना जक्षन से अधिक जानकारी दे रहे हैं समबाददाता अमित कुमार जो च्पेस्ट रद की गई है जिरो तो आर्स एक्षिस धन्वाद भुनेश्वर स्पिसल ट्रेंड रद की गई है जो जनकारी एक मैट्कुन यह भी है कि 0-331 गुर्पा तरहिया राजगीर एक्षिस जो है आज 26 अक्टूर से 30 नमबर तक परतिनी गुर्पा से दोपार दो सब्सक्राइब करेंगे और आखिरी जनकारी है जो पताते यह चले कि 0-331 गानपूर सहर्जदा है जो आज से 30 नमबर तक परतिन होगा तो यह जो जनकारी है वह भारतिया रेल के परत्शावद से दिए और इसकी जनकारी जो है भारतिया ने भी वैसे याक्षिकों दे दि